दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों नागरिक शास्त्र अथवा राजनीति विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों के एग्जाम बूस्टर श्रृंखला में हम कंटिन्यू करेंगे लोक प्रशासन यानी पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को, जो आपके आगामी परीक्षाओं जैसे प्रवक्ता परीक्षा, असिस्टेंट प्रोफेसर, यूजीसी नेट तथा अन्य राज्यों द्वारा आयोजित परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो, लोक प्रशासन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का एग्जाम बूस्टर। पहला प्रश्न है दोस्तों, वह देश जहां कोई व्यक्ति लोक सेवा में लगभग किसी भी स्तर पर और लगभग किसी भी आयु में प्रविष्ट हो सकता है। तो सही उत्तर क्या है? सही उत्तर है संयुक्त राज्य अमेरिका यानी यूएसए में। दोस्तों यूएसए में यानी अमेरिका में कोई व्यक्ति लोक सेवा में लगभग किसी भी स्तर पर और लगभग किसी भी आयु में प्रविष्ट हो सकता है। अगला प्रश्न सुमेलन करना है सूची एक का सूची दो से। तो इसमें उपागम और उनकी विशेषताओं का मिलान करना है। देखिए उपागम है पारिस्थितिकी उपागम, ये अग्रेरिया इंडस्ट्रिया से संबंधित है, इसकी विशेषता। निर्णय निर्माण यानी डिसीजन मेकिंग, ये तथ्य मूल्य कथन। नौकरशाही विधिक तर्कपूर्ण विशेषता इसकी है और सामान्य व्यवस्था ये नकारात्मक प्रतिसंभरण से संबंधित है। अगला प्रश्न है वैज्ञानिक प्रबंधन का लक्ष्य है। तो सही उत्तर है दोस्तों वैज्ञानिक प्रबंधन या साइंटिफिक मैनेजमेंट का लक्ष्य उच्चतर औद्योगिक दक्षता यानी हायर इंडस्ट्रियल जो है एफिशिएंसी प्राप्त करना है। अगला प्रश्न सही सुमेलन करना है, यहाँ पर देखिए महत्वपूर्ण है सूची एक का सूची दो से। तो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में एल्टन मेयो का नाम मानव संबंध सिद्धांत यानी ह्यूमन रिलेशनशिप थियरी से संबंधित है। हेनरी फेयोल संगठन के शास्त्रीय सिद्धांत से संबंधित हैं, याद रखिएगा। निकोलस हेनरी का संबंध दोस्तों नव लोक प्रबंधन यानी न्यू पब्लिक मैनेजमेंट से संबंधित है। और एफ डब्ल्यू टेलर ये वैज्ञानिक प्रबंध सिद्धांत यानी साइंटिफिक मैनेजमेंट थियरी से संबंधित हैं। अगला प्रश्न है उपनिवेशी शासन में नौकरशाही का कौन सा प्रकार पाया जाता है? तो उत्तर है दोस्तों जो कोनोली, कॉलोनियल गवर्नमेंट होती है यानी उपनिवेशी शासन, इसमें नौकरशाही का शासकीय नौकरशाही प्रकार पाया जाता है। अगला प्रश्न सुमेलन करना है, देखिए महत्वपूर्ण है सूची एक का सूची दो से। तो बर्नार्ड, दोस्तों बर्नार्ड या चेस्टर बर्नार्ड का संबंध कार्यकारी के प्रकार से है। फेयोल प्रबंधन के सिद्धांत से संबंधित हैं। लूथर गुलिक संगठन के आधार से संबंधित हैं और टेरी का संबंध प्रत्यायोजन यानी डेलीगेशन से है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रत्यायोजन की अवधारणा को संगठनात्मक यानी प्रशासनिक सिद्धांत का मिथक किसने माना है? तो फोलेट ने। दोस्तों, फोलेट ने प्रत्यायोजन की अवधारणा को संगठनात्मक सिद्धांत का मिथक माना है। अगला प्रश्न है, निर्णय करने का आबद्ध तार्किकता मॉडल प्रतिपादित किया किसने? तो हर्बर्ट साइमन ने। और देखिए, right to information master to good governance प्रतिवेदन या right to information RTI master key to good governance, ये रिपोर्ट किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया? तो ये द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग के द्वारा right to information master key to good governance प्रतिवेदन प्रस्तुत किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, वह आयोग या समिति जिसने भ्रष्टाचार के 27 प्रकारों की पहचान की है, तो ये है केंद्रीय सतर्कता आयोग। अगला प्रश्न है, भारत में संयुक्त परामर्शी तंत्र स्थापित किया गया किसके द्वारा? तो उत्तर है द्वितीय वेतन आयोग की सिफारिश पर भारत में संयुक्त परामर्शी तंत्र स्थापित किया गया था। अगला प्रश्न है, मैक्स वेबर के अनुसार नौकरशाही का विशिष्ट गुण क्या है? तो उत्तर है विधिक बौद्धिक सत्ता। विधिक तार्किक सत्ता दोस्तों मैक्स वेबर के अनुसार नौकरशाही का सबसे महत्वपूर्ण गुण है। अगला प्रश्न है, भारतीय पुलिस सेवा यानी इंडियन पुलिस सर्विस आईपीएस किस मंत्रालय के अधीन है? तो उत्तर है गृह मंत्रालय के अधीन भारतीय पुलिस सेवा आता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, वह आयोग या समिति जिसने भारत में भ्रष्टाचार के मुख्य कारण के रूप में कमजोर शासन की पहचान की, तो द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग ने भारत में भ्रष्टाचार के मुख्य कारण के रूप में कमजोर शासन की पहचान की है। अगला प्रश्न सही सुमेलन करना है। नियंत्रण की अवधि ये पर्यवेक्षण से संबंधित है। पदक्रम जो है उचित माध्यम के द्वारा प्राप्त किया जाता है। प्रत्यायोजन जो है प्राधिकार यानी अथॉरिटी का प्रवाह होता है। और नियंत्रण की एकता में ये सूत्र निहित है कि एकमात्र बॉस होता है, एकमात्र बॉस या जो एकमात्र मालिक होता है जिसके आधार पर सभी कुछ संगठन में संचालित होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, नियंत्रण काल की अवधि निर्धारित करने वाले कारक कौन से हैं? तो देखिए, संगठन की अवधि, पर्यवेक्षक का व्यक्तित्व, अधीनस्थ व्यक्तियों की क्षमता और संगठनात्मक ढांचा, ये नियंत्रण काल की अवधि निर्धारित करने वाले कारक हैं। अगला प्रश्न है, आदेश की एकता यानी यूनिटी ऑफ कमांड सिद्धांत से तात्पर्य क्या है? तो उत्तर है, कोई भी व्यक्ति अपने से ऊपर केवल एक अधिकारी से आदेश प्राप्त करेगा और उसी को आदेश की एकता कहते हैं। अगर कई जगह से आदेश प्राप्त होता है या कई जगह से कोई व्यक्ति आदेश ग्रहण करने लगे तो अधिकारों में या जो हायरार्की होती है उसका जो है विभंजन या वो छिन्न भिन्न हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय लोक प्रबंधन संस्थान यानी IIPA Indian Institute of Public Administration ये कहाँ पर है? तो ये नई दिल्ली में स्थित है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, सर्वप्रथम प्रबंधन में कामगार की भागीदारी के विचार को किसने प्रस्तुत किया था? तो उत्तर है मैरी पार्कर फॉलेट ने। दोस्तों, सबसे पहले प्रबंधन में कामगार की भागीदारी के विचार को मैरी पार्कर फॉलेट ने प्रस्तुत किया था। अगला प्रश्न है, नौ लोक प्रबंधन की विशेषता क्या है? तो नौ लोक प्रबंधन संविदा देना, प्राधिकार का हस्तांतरण, निष्पादन मूल्यांकन पर ध्यान और प्रबंधन पर ध्यान, ये सभी न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की मुख्य विशेषताएं हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, क्लासिकल सिद्धांत की समालोचना सुखकर, लोकोक्ति, मिथक, नारा और आडंबरपूर्ण सम, समरूपताओं के रूप में किसने कहा है? तो सही उत्तर है हर्बर्ट साइमन ने। दोस्तों, साइमन ने जो लोक प्रशासन के क्लासिकी सिद्धांत हैं उनको मिथक या आडंबरपूर्ण समरूपता कहा है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत में लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासनिक अकादमी कहाँ पर है? तो ये मसूरी उत्तराखंड में है। प्रशिक्षण यानी ट्रेनिंग की क्या विशेषता है? तो उत्तर है तैयारी, ज्ञान और अभिविन्यास, ये प्रशिक्षण की विशेषताएं हैं। अगला प्रश्न है, वह देश जहाँ प्रतियोगिता के माध्यम से लोक सेवा में भर्ती होती है, भर्ती होती थी, तो सबसे पहले दोस्तों प्रतियोगिता के माध्यम से लोक सेवा में भर्ती प्रशा में की गई थी। अगला प्रश्न है, एक कथन है कि लोक प्रशासन में वे सभी कार्य आ जाते हैं जिनका उद्देश्य लोक नीति को पूरा करना अथवा क्रियान्वित करना होता है। ये कथन किसका है? तो ये एल डी वाइट का कथन है। और देखिए, प्रशासन में व्यवहार का अध्ययन मनोविश्लेषण के जरिए किया जाना चाहिए, ये किसका कथन है? तो ये अब्राहम मैस्लो का कथन है। अगला प्रश्न है, हाथोर्न के प्रयोग किस काल के हैं? तो हाथोर्न प्रयोग जिनसे मानव संबंध सिद्धांत की पुष्टि हुई, ये 1920 के दशक के अंत में किए गए थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, नौकरशाही को महाद्वीपीय उपद्रव किसने बताया? तो थॉमस कार्लाइल ने। दोस्तों, एक विचारक हैं थॉमस कार्लाइल, इन्होंने नौकरशाही यानी ब्यूरोक्रेसी को महाद्वीपीय उपद्रव या महाद्वीपीय कंटक की संज्ञा दी है। अगला प्रश्न है दोस्तों, मैक्स वेबर के नौकरशाही सिद्धांत के बारे में सही कथन या मैक्स वेबर के नौकरशाही सिद्धांत की प्रमुख विशेषताएं। तो दोस्तों, मैक्स वेबर द्वारा प्रस्तुत नौकरशाही युक्त युक्त विधिक प्राधिकार का महत्वपूर्ण हिस्सा है। नौकरशाही से मेधा के रूप में ज्ञान के माध्यम से प्रभुत्व अभिप्रेत है और लोकतंत्र में इसकी सहज ग्राह्यता है। ये मैक्स वेबर के नौकरशाही सिद्धांत के बारे में सही कथन है। अगला प्रश्न है, राजनीतिक विकास की व्याख्या प्रशासनिक और विधिक विकास के रूप में किसने की है? तो उत्तर है मैक्स वेबर ने। और देखिए, विभागीय संगठन के चार आधारों का विचार किसने दिया है? तो लूथर गुलिक ने। अगला प्रश्न है दोस्तों, संरक्षक नौकरशाही का दूसरा नाम क्या है? तो स्पॉयल सिस्टम या लूट सिस्टम, लूट पद्धति संरक्षक नौकरशाही का दूसरा नाम है।
अगला प्रश्न है, एक विशिष्ट समस्या को हल करने के लिए विभिन्न पाठ्यक्रमों से कार्रवाई का एक पाठ्यक्रम चुनने की प्रक्रिया या विभिन्न विकल्पों में से एक विकल्प चुनने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो उत्तर है निर्णय निर्माण। अगला प्रश्न है, एक विचारक है मूने। मूने के अनुसार संगठन का सार्वभौमिक सिद्धांत क्या है? तो पद सोपान या हायरार्की, ये मूने के अनुसार संगठन का सार्वभौमिक सिद्धांत है। अगला प्रश्न है, वह विभाग जो एक राष्ट्र की प्रशासनिक संरचना के साथ उच्चतम औपचारिक स्थिति में रहते हैं, तो ये सरकारी विभाग हैं। और देखिए, लोक प्रशासन का जनक किसे माना जाता है? तो प्रसिद्ध अमेरिकी विचारक और विद्वान वुडरो विल्सन को लोक प्रशासन का जनक माना जाता है, क्योंकि इनके द्वारा ही सबसे पहले एक पत्र प्रकाशित करके लोक प्रशासन को राजनीति विज्ञान से अलग माना गया था। अगला प्रश्न है, सुशासन यानी गुड गवर्नमेंट, गुड गवर्नेंस पर लिखी पुस्तक री इन्वेंटिंग गवर्नमेंट के लेखक कौन है? तो उत्तर है डेविड ओसबोर्न और टेड गैबलर। ये सुशासन पर लिखी पुस्तक री इन्वेंटिंग गवर्नमेंट के लेखक हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, महत्वपूर्ण प्रश्न है कि अमेरिकी सरकार ने अपना पहला स्वतंत्र नियामक आयोग यानी अंतर्राज्यीय वाणिज्य आयोग की स्थापना कब की थी? तो याद रखिएगा अठारह सौ सत्तासी में। अगला प्रश्न है दोस्तों, आंतरिक रूप से भर्ती की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो इसे प्रमोशन यानी पदोन्नत प्रणाली कहते हैं। अगला प्रश्न है, सेवा में प्रवेश करने से पहले सार्वजनिक सेवा के इच्छुक लोगों को किस प्रकार का प्रशिक्षण दिया जाता है? तो उत्तर है पूर्व प्रवेश प्रशिक्षण। अगला है, सिविल सेवकों को उनके कार्य संगठन के प्रति अभिवृत्ति और दृष्टिकोण को संदर्भित किया जा सकता है किससे? तो मनोबल से। और मानव संबंध आंदोलन से स्वाभाविक रूप से विकसित हुआ है क्या? तो उत्तर है व्यवहारवादी उपागम। दोस्तों याद रखिएगा, व्यवहारवादी उपागम मानव संबंध आंदोलन से विकसित हुआ है। अगला प्रश्न है, प्रशासनिक नीति की मुख्य वाक्य का निर्धारण करने का कार्य क्या है? तो ये मुख्य कार्यकारी है। और अगला है कि जब सरकार आर्थिक, वित्तीय या व्यावसायिक कार्य करती है तो सामान्य रूप से स्थापित किया जाता है क्या? तो उत्तर है सार्वजनिक निगम। और देखिए दोस्तों, अस्थायी वैतनिक और कुशल अधिकारियों के पेशेवर निकाय के रूप में लोक सेवा को परिभाषित किया जाता है। तो किसके द्वारा? दोस्तों हरमन फाइनर ने लोक सेवा को अस्थायी वैतनिक और कुशल अधिकारियों के पेशेवर निकाय के रूप में परिभाषित किया है। अगला प्रश्न है, वह परीक्षण जो मुख्य रूप से प्रकृति में व्यक्तिपरक होता है और अक्सर उम्मीदवारों द्वारा संदेह के साथ देखा जाता है, तो इसे मौखिक परीक्षा कहते हैं। अगला प्रश्न है, एक कर्मचारी के लिए किस प्रकार का प्रशिक्षण दिया जाता है जो पहले से ही सेवा में है? तो ऐसे प्रशिक्षण को दोस्तों सेवाकालीन प्रशिक्षण दिया जाता है। एक कर्मचारी के लिए सेवाकालीन प्रशिक्षण ऐसा प्रशिक्षण है जो पहले से ही सेवा में हो।
अगला प्रश्न है, यदि अनुमानित राजस्व अनुमानित व्यय के बराबर है तो इस तरह के बजट को क्या कहा जाता है? तो ऐसे बजट को संतुलित बजट कहा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रशासनिक कृत्यों और निर्णयों की वैधता के निर्धारण करने की न्यायालयों की शक्ति को जाना जाता है किस रूप में? तो जुडिशियल रिव्यू या न्यायिक समीक्षा। दोस्तों, कार्यपालिका के आदेश, प्रशासनिक कार्य और अपने स्वयं के द्वारा दिए गए निर्णयों की वैधता का निर्धारण करने के लिए जो न्यायालय की शक्ति है उसको न्यायिक समीक्षा कहते हैं। अगला प्रश्न है, प्रबंधन की वह प्रणाली जिसका पर्यावरण के साथ कोई अंतर संबंध नहीं है, इसको बंद प्रणाली कहते हैं। वाटसन ने दोस्तों सेवन या संगठनात्मक ढांचे के माध्यम से प्रबंध और नेतृत्व के मध्य अंतर की व्याख्या की है, इसमें क्या चीज़ें शामिल हैं? तो सही उत्तर है रणनीति, संरचना और व्यवस्था इसमें शामिल होती हैं। अगला प्रश्न है, भारत में सर्वप्रथम किस राज्य ने लोकायुक्त अधिनियम लागू किया था? तो उत्तर है महाराष्ट्र ने। और अगला प्रश्न है दोस्तों, नौकरशाही शब्द फ्रांसीसी शब्द ब्यूरो से लिया गया है, इसका अर्थ क्या होता है? तो उत्तर है मेज या लिखने की मेज। और ब्यूरोक्रेसी शब्द का प्रयोग सबसे पहले फ्रांसीसी विचारक विंसेंट डी गुर्ने के द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, परीक्षा प्रणाली विधि के अंतर्गत अभ्यर्थियों की योग्यता कौन निर्धारित करता है? तो नियुक्ति अधिकारी। और वह प्रणाली जो कर्मचारियों की नौकरियों में दिलचस्पी रखती है और उनके लिए प्रभावी प्रोत्साहन के रूप में कार्य करती है, तो ये है पदोन्नति। निर्णय निर्माण की ब्रेन स्टार्मिंग विधा का विकास किसने किया था? तो एलेक्स एफ आसबॉर्न के द्वारा ब्रेन स्टार्मिंग पद्धति का विकास किया गया था। भारत में प्रशासनिक सुधारों के क्रियान्वयन के लिए आवश्यकता होती है किसकी? तो तीन चरणों की। और चयन की प्रक्रिया में पहला आवश्यक कदम क्या है? तो उत्तर है चयन की प्रक्रिया में पहला आवश्यक कदम भर्ती है। अगला प्रश्न है, वह पद्धति जो नई भर्ती के सिविल सेवकों के दोष और कमियों को दूर करता है तो उसे प्रशिक्षण कहते हैं। पदोन्नति का सबसे पुराना सिद्धांत कौन सा है? तो सीनियरिटी, जो सीनियरिटी बेस्ड प्रमोशन होता है दोस्तों, ये पदोन्नति यानी प्रमोशन का सबसे पुराना सिद्धांत माना जाता है। अगला प्रश्न है, प्रशासन का बुनियादी और आवश्यक तत्व क्या है? तो उत्तर है संगठन यानी ऑर्गेनाइजेशन, ये प्रशासन का बुनियादी तत्व है। अगला प्रश्न है, स्वतंत्र नियामक आयोग अद्वितीय नया नवाचार है किसका? तो संयुक्त राज्य अमेरिका की प्रशासनिक प्रणाली का अद्वितीय नवाचार है स्वतंत्र नियामक आयोग। अगला प्रश्न है, सामाजिक आर्थिक विकास में सहायक है? तो लोक नीति जो है वो सामाजिक आर्थिक विकास में सहायक है। राष्ट्रीय एकता और अखंडता को बनाए रखने में क्या सहायक है? तो पब्लिक पॉलिसी। और समाज को उसकी बेहतरी के लिए सुगठित करना किसका उद्देश्य है? तो ये लोक नीति का उद्देश्य है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, रिक्स का फ्यूज्ड मॉडल आधारित है किस पर? तो कृषि की निर्भरता पर, राजशाही परिवार के आधिपत्य और वस्तु के विनिमय पर आधारित आर्थिक व्यवस्था पर। अगला प्रश्न है दोस्तों, नव लोक प्रशासन प्रबंधन के विषय हैं क्या-क्या? तो निजी क्षेत्र के तौर तरीकों को अंगीकार करना, संशोधित रिपोर्टिंग और निगरानी तंत्र और निष्पादन लक्ष्य, ये नौ लोक प्रशासन प्रबंधन के विषय हैं। अगला प्रश्न है, नेतृत्व को अधीनस्थों को लगन और विश्वास के साथ कार्य करने के लिए प्रेरित करने की प्रबंधक की योजना के रूप में परिभाषित किया है किसने? तो सही उत्तर है कूट्स और ओ डेनिल ने। दोस्तों, कूट्स और ओ डोनेल ने नेतृत्व यानी लीडरशिप को अधीनस्थों को लगन और विश्वास के साथ कार्य करने के लिए प्रेरित करने की प्रबंधक की योजना के रूप में परिभाषित किया है। अगला प्रश्न है, किस प्रकार का नीति मूल्यांकन उसके आधारभूत उद्देश्यों के प्राप्ति की सफलता के स्तर को निर्धारित करने पर बल देता है? तो ये कार्यक्रम प्रभाव मूल्यांकन है। और एक बुक है दोस्तों, towards a new public administration Minnowbrook perspective, जिससे कि न्यू या नव लोक प्रशासन की पृष्ठभूमि माना जाता है, उदय का कारक माना जाता है। इस पुस्तक के संपादक का नाम क्या है? तो उत्तर है फ्रैंक मैरिनी। दोस्तों, फ्रैंक मैरिनी ने towards a new public administration Minnowbrook perspective नामक पुस्तक प्रकाशित किया था। अगला प्रश्न है कि लोक प्रशासन को राज्य के कार्यों पर संयुक्त प्रबंधन की कला और विज्ञान के रूप में किसने परिभाषित किया? तो ड्वाइट वाल्डो यानी डी वाल्डो ने दोस्तों लोक प्रशासन को राज्य के कार्यों पर संयुक्त प्रबंधन की कला और विज्ञान दोनों के रूप में परिभाषित किया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निर्णय का निर्णय निर्माण उपागम का व्यवस्थित अनुक्रम क्या है? तो समस्या की पहचान, सूचना की खोज, विकल्प की व्याख्या और विकल्प का चयन, ये निर्णय निर्माण उपागम का व्यवस्थित अनुक्रम है। अगला प्रश्न है, लेखक और उनकी पुस्तकों का मिलान करना है। तो यहाँ पर देखिए, पाल एच एप्पलबी ने morality and administration in democratic government पुस्तक लिखी है। जॉन एम गास और एल डी वाइट और एम ई डिमार्क ने the frontiers of public administration, F W B Lowry ने प्रिंसिपल्स ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और ड्वाइट वाल्डो ने ideas and issue in public administration नामक पुस्तक लिखी है। अगला प्रश्न है दोस्तों, न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन यानी नव लोक प्रशासन के कथ्यों को पाँच मदों के अंतर्गत संक्षेपित करते हैं: प्रासंगिकता, मूल्य, सामाजिक क्षमता, परिवर्तन और ग्राहक केंद्रित। तो कौन? सही उत्तर है फ्रैंक मेरिनी। अगला प्रश्न है, आंतरिक संचार हो सकता है? तो उत्तर है ऊर्ध्वगामी, अधोगामी और आर पार, ये आंतरिक संचार हो सकता है। अगला प्रश्न है, लोक प्रशासन और निजी प्रशासन के मध्य किसने अंतर किया है? तो Peter Drucker, Paul H Appleby, Herbert Simon और सर जोशिया स्टैम्प ने दोस्तों लोक प्रशासन यानी पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और प्राइवेट एडमिनिस्ट्रेशन के मध्य अंतर किया है।
अगला है कि स्वैच्छिक संगठनों और गैर सरकारी संगठनों के मध्य अंतर का आधार नहीं है क्या? तो उत्तर है पंथ निरपेक्षी और लोकतांत्रिक मूल्यों के प्रति प्रतिबद्धता। अगला प्रश्न है, संगठन में संघर्ष समाधान के लिए मेरी पार्कर फॉलेट ने कौन से मार्ग सुझाए हैं? तो आधिपत्य, समझौता और एकीकरण। नीति आयोग क्या है? दोस्तों नीति आयोग एक स्टाफ अभिकरण है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, लोकपाल और लोकायुक्त अधिनियम के अंतर्गत किसी व्यक्ति को लोकपाल का अध्यक्ष नियुक्त किया जा सकता है यदि वह, तो उत्तर है भारत का मुख्य न्यायाधीश हो अथवा रह चुका हो, उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश हो अथवा रह चुका हो, और तीसरा है प्रतिष्ठित व्यक्ति हो अथवा रह चुका हो, ऐसे व्यक्ति को लोकपाल और लोकायुक्त अधिनियम के अंतर्गत लोकपाल का अध्यक्ष नियुक्त किया जा सकता है। अगला प्रश्न है, वह सिद्धांत जो परंपरागत सिद्धांत कहलाता है, तो ये संगठन सिद्धांत है। और सूचना के अधिकार द्वारा राजनीतिक प्रशासनिक व्यवस्था में किसकी विशेषताओं को प्रारंभ किया गया? तो सावधानी, देखरेख और सतर्कता को। अगला प्रश्न है कि वह आयोग या समिति जिसने प्रत्येक जिले में नगरीय और ग्रामीण प्रतिनिधित्व के लिए जिला परिषद के सृजन की अनुशंसा की है, तो उत्तर है द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग ने। और देखिए एक पुस्तक है the intellectual crisis in American public administration पुस्तक, ये किससे संबंधित है? तो ये लोक चयन उपागम से संबंधित है। अगला प्रश्न है, नौकरशाही और पूंजीवादी राष्ट्रीयता की अवधारणा का सेंट पाल किसे कहा जाता है? तो याद रखिएगा मैक्स वेबर को। दोस्तों मैक्स वेबर को नौकरशाही का अधिकृत प्रवक्ता कहा जाता है और इसके अलावा नौकरशाही और पूंजीवादी राष्ट्रीयता की अवधारणा का सेंट पाल मैक्स वेबर को कहते हैं। अगला प्रश्न है, लोक निगम प्रकार का प्रशासन क्या प्राप्त करने की चेष्टा करता है? तो उत्तर है सार्वजनिक जवाबदेहिता का कारोबारी दक्षता के साथ मिश्रण। अगला प्रश्न है, सही सुमेलन है, तो उत्तर है द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग और क्षेत्र का। तृतीय रिपोर्ट संकट प्रबंधन से संबंधित है। चतुर्थ रिपोर्ट शासन में नैतिकता, पंचम रिपोर्ट सार्वजनिक व्यवस्था और षष्ठम रिपोर्ट स्थानीय प्रशासन से संबंधित है। अगला प्रश्न है, नौकरशाही तंत्र की बुराइयों को दूर करने के उपाय हैं क्या? तो प्राधिकार का विकेंद्रीकरण, न्यायपूर्ण और कुशल सेवा प्रबंधन और संसद और मंत्रिमंडल का प्रभावी नियंत्रण, ये नौकरशाही या ब्यूरोक्रेसी की बुराइयों को दोष या दोषों को दूर करने का प्रभावी उपकरण है। अगला प्रश्न है, पद वर्गीकरण कुछ बिंदुओं पर आधारित होता है, तो किन किन बिंदुओं पर? कर्तव्य, उत्तरदायित्व और अर्हता पर। लोक प्रशासन तथा निजी प्रशासन में भेद किसने नहीं किया है? तो उत्तर है हेनरी फेयोल ने।
और अगला प्रश्न है, नेतृत्व का विश्लेषण सर्कुलर रिस्पांस के रूप में किसने किया है? तो उत्तर है दोस्तों, नेतृत्व का विश्लेषण सर्कुलर रिस्पांस के रूप में मेरी पार्कर फॉलेट ने किया है। अगला प्रश्न है, निर्णय निर्माण प्रक्रिया सिद्धांत का समर्थक नहीं है, तो एच जे मार्गेंथाउ। और सूत्र और स्टाफ सत्ता संबंधों की विशेषता है न कि विभागीय क्रियाकलापों की, ये कुंज और ओ डेनियल का कथन है। अगला प्रश्न है, वह दृष्टिकोण जो विकेंद्रीकरण को अपने आप में एक उद्देश्य मानता है, तो राजनीतिक दृष्टिकोण। और नियंत्रण के क्षेत्र को प्रभावित नहीं किया है किसने? तो सभी संगठनों में उच्च नियंत्रण के क्षेत्र पर बढ़ती सर्वसहमति ने सभी संगठनों में जो है नियंत्रण के क्षेत्र को प्रभावित नहीं किया है। हायरार्की यानी पद सोपान की मौलिक विशेषताएं बताना है, क्या-क्या चीज़ें हैं, तो याद रखिएगा दोस्तों, आदेश की एकता, उत्तरदायित्व के अनुरूप सत्ता और उचित माध्यम का सिद्धांत, ये पद सोपान की मौलिक विशेषताएं हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, सुशासन के संकेतक क्या-क्या हैं? बहुत ही महत्वपूर्ण है, सुशासन के संकेतक हैं, तो आप जान लीजिए ऐसी शासन व्यवस्था में सुशासन होता है जहां कानून का शासन हो, भ्रष्टाचार की समाप्ति हो और प्रभावी और अनुक्रियाशील प्रशासन हो। अगला प्रश्न है, नौ लोक प्रबंधन की विशेषताएं क्या-क्या हैं? तो याद रखिए, स्थानीकरण, बाह्यीकरण और विनौकरशाहीकरण, ये नौ लोक प्रबंधन की विशेषताएं हैं। आज की वीडियो का अंतिम क्वेश्चन है कि नेतृत्व के पथ लक्ष्य सिद्धांत के प्रतिपादक या प्रमुख प्रवक्ता कौन थे? तो सही उत्तर है मार्टिन जी इवांस और रॉबर्ट जे हाउस, ये नेतृत्व के पथ लक्ष्य सिद्धांत के प्रमुख प्रवर्तक थे। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो पीजीटी प्रवक्ता परीक्षा, गवर्नमेंट इंटर कॉलेज प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, उच्चतर शिक्षा असिस्टेंट प्रोफेसर, नेट जेआरएफ और अन्य राज्यों द्वारा राजनीति विज्ञान और नागरिक शास्त्र से आयोजित शिक्षक भर्ती परीक्षाओं के लिए लोक प्रशासन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का रिवीजन, जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।